हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल डिजाइनर रजनी आज का वीडियो बहुत खास रने वाला है क्योंकि स्यादियो का सीजन चल रहा है और साथ ही फेस्टिवल भी बहुत सारे आने वाली है और चल भी रहे हैं तो इस बीच आप इस तरीके की डिजाइनर ब्लाउ उपपडरकी तरफ हमें एक स्जाआट्न लेना लेनी है प्लसं यह पे ट्वडेंज अर्स पे करूंगी और नीची की सैडी हमें एक स्टेल्र लेना के सारे वीटभर कर लेनी है उसके बाद उपर के side हमें solder लेना है, 5.5 इंच और half इंच हमें solder को down करना है Friends इसक्रेण पर आपको blouse का map दिकरा है, इसी marking के coding हमें इसकी marking and cutting करनी है यहां पर half इंच shoulder down करके armhole की length लेनी है मेरी आर्मॉल की लैंट है वो 6 इंच है 6 इंच पर मैं आप एक सीधी लैंट ड्रो कर दूँगी और आर्मॉल लैंट को भी हमें इस तरह से सीधा माग कर लेना है उसके बाद हमें चेस्ट का मेजरमेंट लेना है सेम वही प्रोसेज रहेगा जितने आपकी चेस्ट है उसका फोर्ट से हमें डिवाइड करना है मेरी चेस्ट साइच 36 इंच और 36 का फोर्ट पार्ट होगा 9 इंच पलस 1 इंच की इसमें लिजिंगेट करूँगी क्योंकि यह फूल डिपनेक है तो यहाँ पे जादर लिजिंग हमें एड नहीं करनी है इससे तरह से हमें कमर की मार्किंग करनी है कमर का फोर्ट पार्ट लेना है 7.5 इंच पलस 1 इंच की में इसमें लिजिंगेट करूँगी और यहाँ पे तिर्चलाइन करके मिला दूँगी अब बेक साइड में हमें आर्मोल की गोलाई देनी है बेक साइड में आर्मोल की गोलाई में यहाँ पे वन इंच पे दूँगी तो इस तरह से सेंटर से वन इंच मा करके और यहाँ पे armhole की goal shape में गोलाई देनी है उसके बाद नेकी विर्थ लेनी है मैं यहाँ पे नेकी विर्थ 3 इंच रखूँगी 3 इंच पे माकर दूँगी नीचे भी में 3 इंच माकर दूँगी याने कि 3 इंच पर हमें एक seedland draw कर देनी है पूरा नेक है, फुल डीफ है, तो यहाँ पर 3-3 इंच पर माकर के सिद्लेंड ड्रो कर दूँगी अब आप चाहिए तो solder को down कर सकते हैं, या फिर ऐसे भी रख सकते हैं, मैं आपर half inch solder down करूँगी और इस तरह से तिर्चा मिला दूँगी नेक से, बेक साइड में हमें इस तरह से निचे की तरफ ये 1 इंच पर माक करना है और इस तरह से हमें इस तिर्चा मिला देना है, मार्किंग कम्प्रीट होगी, अब हमें इसे कट कर लेना है तो पेपर कटिंग कंप्रीट हो गई अब इसे फैबरिक पर कट कर लेना है तो जो इसका साइड वाला पार्ट है वो हम जो प्रिंटेड फैबरिक है उससे कट कर लेंगे और जो बीच में इसकी डिजाइन आएगी वो हम प्लेन फेब्रिक से करेंगे तो इस तरह ऐसे इसको डबल फॉल्ड करके रख लेना है और पेपर के जैसे सैम कट कर लेना है तो फेब्रिक की कटिंग भी कंप्लेट हुई अब बीच में हमें डिजाइन ड्रो करनी है वो हम प्लेन फेब्रिक से करेंगे प्लेन फेब्रिक की दो पर्टि ली है मेने इसकी जो लेंध है वो मैंने री है 11 इंच और इसकी वीर्थ है वो मैंने 7 इंच रखी है आप जितनी बड़ी या चोड़ी पटी रखना चाहिए उतनी आप रख सकते हैं और यहाँ पे मैंने धाय डाय इंच की दो पटीय ली है इसकी blouse की length के according तो अब हम इसको stitch करेंगे सबसे पहले हमने जो पटी कट की है plain fabric की उसे हमें complete कर लेना है stitch करके तो यहाँ पे पटी को इस तरह से side में ford करना है जो भी इसकी विर्थ है विर्थ वाइज हमें इसको ford कर लेना है इस तरह से ford करके पटी को complete कर लेना है दोनों पार्ट में हमें same यही करना है दोनों पटी को side से stitch कर लेना है तो यहां पर मैंने दोनों पट्टी को ready कर लिया है अब इस तरह से पट्टी को length के इसाफ से two fold कर लेना है और half inch gap छोड़ती हुए stitch लगा लेना है दोनों पट्टी को same stitch करेंगे यहां पर extra fabric को हमें कट कर लेना है और पट्टी को सीधा कर लेंगे अब जो हमने stitch लगाई हूँ पट्टी के center में होना चाहिए और center से हमें इस तरह से दोनों साइड गेप छोड़ती हुए एक mark लगा लेना है जहां पर हमें stitch लगानी है क्योंकि इसमें डोरी आएगी तो इसलिए हमें center में जगा छोड़नी है दोनों पट्टी को same इसी तरह से mark करके बीच में stitch लगा लेनी है जहां पर हमने mark लगाया है उसके उपर हमें stitch लगा लेनी है दोनों पट्टी हमारी रेडी हो गई है अब इसके center में हमें डोरी आड़ करनी है आप चाहिए वो डोरी आड़ कर सकते हैं तो जितनी वे आपकी length है उससे आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है डोरी को और बराबर पारट करके कट कर लेना है अब हमें pin की मदद से डोरी को जो हमने stitch लगाई है पट्टी के उपर उसके center से में इस तरह से निकाल लेना है अब हमने जो आगी के तरफ सिलाई लगाई है उस तरफ हमें डोरी को इस तरह से निकालना है और जो इसका side corner है जा पर हमने stitch लगाई है वहाँ पर डोरी को लोक कर देना है तक यह बार नहीं निकले तो दोनों पार्ट में हमें सेम यह process करनी है और इस तरह से इसकी gathers बन जाएगी अब डोरी के corner पर हमें फुन्दे add कर लेने है आप जिस तरीके की design के चाहिए उस तरीके के आप add कर सकते हैं यहां पर हमारा design वाला पार्ट है वो ready हो गया है अब हमें blouse को stitch कर लेना है तो इस तरह से हमें blouse की length यहां पर mark कर लेनी है जितनी भी आपकी blouse की length है वो हमें mark कर लेनी है 1.5-3 inch पर mark कर लूँगी उपर half inch गेव छोड़ती हुए और दोनों को ब्राबर mark कर लेना है ताकि उपर नीचे ना हूँ देन यह आपर जो हमने पट्टी ready की है उसको फुन देवाली साइड है वो हमारी armor की तरफ रहेगी और जो हमने नीचे की तरफ mark किया है 1.5-3 inch पर इस तरह से वहाँ पर हमें पट्टी के corner को अच्छे से set करती हुए pin up कर लेना है दोनों तरफ हमें same यही process करनी है पट्टी की उल्टी और सीधी साइड को आपको ध्यान रखना है जो पट्टी की staging line है वो आपकी उपर रहने चाहिए और फिर इस तरह से हमें जो पट्टी ली थी डाई इंच की वो हमें इसके उपर इस तरह से उल्टी रख लेनी है एक बार में फिर से clear कर देती हूँ यह हमारा उल्टा पार्ट है, सीधे पार्ट के उपर हमें पट्टी को रखना है, पट्टी जो उल्टी साइड है वो हमें इस तरह से रखनी है, यह पट्टी कुछ इस तरीके से आएगी, और इसके उपर हमने जो डाइंज की पट्टी ली है, वो हमें इसके उपर रखके इस्टीच हमारी complete होगी है, एक्स्टा fabric को cut कर लेना है, फिर पट्टी को इस तरह से ford करना है और इसके उपर एक इस्टीच और लगा लेनी है, तैकि finishing अच्छी आए अब पट्टे को इस तरह से अंदर की तरफ फिर से फोर्ट करना है यह इस तरह से बाहर निकल जाएगी यह वाली डिजाइन और हमें इसके उपर इस तरह से पट्टी को सेट करते हुआ फोर्ट कर लेना है अच्छे से बिलकूर फिनिशिंग के साथ आप इसके उपर पांच नंबर की सिलाई लगा सकते हैं यानि कि आप दुरपाई करेंगे तो और भी एच्छी फिनिशिंग दिखेगी आप चाहे तो इसके उपर लैस भी अड़ कर सकते हैं अगर आप प्लैन फैब्रेक में बनाके लैस अड़ करेंगे तो अभी काफी अच्छा दुखाएगा इसका फ्रेंड्स वीडियो यूसफूल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिलकूर ना बूलें क्योंकि ऐसी डिजाइनिंग वीडियो में लाती रहती है हमेशा इस तरह से हमें दोनों पार्ट को रेड़ी यहां पर हमारे दोनों पार्ट रेड़ी हो गए है अच्छे से हमें लोग कर दिना है तो इस तरह से आप इसकी गेदर्स बना सकते हैं आप चाहिए तो इसकी उपर लेस भी डेकोर कर सकते हैं काफी अच्छा लुक आएगा और आपकी साइज अगर आप मोटे पतले किसी भी साइज में आप अगर हो जाते हो ना तो भी आपको यह बलाउज बिल्कूर परफेक आप इसको लूज भी कर सकते हैं तो काफी यूजफुल वीडियो है और काफी अच्छे डिजाइन है देखो किस तरह से कितना प्यार लुक आ रहा है इसका अगर आपको यह डिजाइन पसंद आया तो प्लीज रेड हाट कामेंट करना बिल्कूर ना बुलिए मिलते हैं ने